IREDA ने फिर से जो है पूरा पोर्टफोलियो लाल कर दिया और यहाँ पर आज जो है ना इसकी गिरावट कितनी हुई देखिए, पांच रुपए और बीस पैसे, यानी दोस्तों लोअर सर्किट तो नहीं लगा लेकिन साढ़े तीन परसेंट के आसपास ये गिर चुका है। ऐसा क्यों हुआ, क्या इसको लेकर कोई नेगेटिव न्यूज आई है या शेयर कितने तक और नीचे गिर सकता है, पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो बहुत से भाई लोगों ने सिर्फ रैली में जो है इस शेयर को ले लिया था। यहाँ पर देखिए ये आया ही था, यहाँ पर नवंबर के आसपास आया था एंडिंग को, और यहाँ पर सिक्सटी फोर पे आते आते इसने देखिए लगे ये मतलब अठारह दिसंबर के इसमें मिड में ही इसने जो छलांग लगाकर डबल हो गया था, यानी 60 से डायरेक्ट 120 हो गया था। उसके बाद ये स्ट्रगल करते रहा, यहाँ पर देख सकते हैं तेरह दिसंबर से लगभग यहाँ पर जनवरी तक यहाँ पर स्ट्रगल करते रहा और फिर इसकी रैली आई। यहाँ पर देखिए ये जो रैली थी ना, वो रैली किस चीज की थी, पीएसयू स्टॉक को। इसमें दोस्तों इसको फायदा क्या हुआ कि यहाँ पर 22 जनवरी को एक जो है प्राण प्रतिष्ठा, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के दिन एक बहुत ही बड़ी स्कीम लॉन्च की गई थी, मोदी जी के द्वारा अनाउंस की गई थी कि एक करोड़ परिवारों के घर के ऊपर जो है हम सोलर पैनल लगाएंगे। तब ये भागना शुरू हो गया था। यहां पर देखिए उस दिन देखिए सबसे ज्यादा अठारह जनवरी और उसके बाद देखिए उन्नीस और फिर तेईस जनवरी को मार्केट खुला था, उस दिन भागना स्टार्ट हो गया। उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पर एक फरवरी को आता है हमारा बजट, और बजट के दिन जो है इतना कुछ खास नहीं था, फिर भी रिन्यूएबल एनर्जी पर फोकस था। फिर तो दोस्तों इसने जो है भागना स्टार्ट किया और ये जो है ना शेयर जितना था नहीं उतना बढ़ गया। यहाँ पर देखिए दो सौ नौ के आसपास भाग गया। और यहाँ पर कई कई लोग तो ऐसे भी थे जिन्होंने इन्वेस्ट किया, उनको पता ही नहीं ये कंपनी करती क्या है, सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी रिन्यूएबल एनर्जी के नाम पे कर दिया। तो यहाँ पर देखिए ये कंपनी क्या करती है, यहाँ पर स्मार्ट मीटर जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कंजर्वेशन प्रोजेक्ट हो गया, फाइनेंसिंग हो गया, प्रमोशन हो गया, डेवलपमेंट यानी फाइनेंसिंग से लेकर डेवलपमेंट तक, प्रमोशन तक ये कंपनी पूरा काम करती है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में। कंपनी जबरदस्त है दोस्तों, लेकिन इसकी जो है प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है थी और दो सौ बहुत ज्यादा थी, मतलब इसकी कंपनी की देख सकते हैं अभी उतना हुआ नहीं उतना ये बढ़ गया था। और बड़े बड़े प्लेयर्स ने क्या किया, यहाँ पर छह फरवरी के बाद बड़े बड़े प्लेयर्स ने जो है सेलिंग स्टार्ट की, जिसकी वजह से ये जो है लोअर सर्किट लगते रहा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं वेबसाइट पर आ गया हूँ इस कंपनी के, तो यहाँ पर देखिए सब तरह की जो है सौर ऊर्जा से लेकर सभी इसमें काम कर रही है कंपनी। ऊर्जा के जितने भी स्रोत हैं यहाँ पर सभी में लगी हुई है। और यहाँ पर मैं देखिए ग्रो में आ गया हूं, तो ग्रो में देखिए प्रॉफिट की बात करें तो क्वार्टरली प्रॉफिट बढ़ते जा रहा है, ये अच्छी खबर है। अगर आपने इसको ज्यादा इस पे लेके रखा है ना, दो सौ के आसपास लेके रख गए, एक सौ अस्सी पे ले लिया, आप फंस चुके हैं, पूरा पोर्टफोलियो लाल हो गया, तो आपके लिए ये अच्छी खबर है कि यहाँ पे देखिए कंपनी की कंटिन्यू देखिए ग्रोथ हो रही है। यहाँ पर अब मैं ईयरली बात कर लेता हूँ, ईयरली देखिए ईयरली आ जाता हूँ तो ईयरली दो हज़ार इक्कीस तक की अपडेट है ग्रो पर, जो कि मुझे अच्छा नहीं लगता, ग्रो को अपडेट कर देना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए अठारह में तीन सौ सत्तर करोड़ का हुआ था ईयरली, फिर देखिए दो हज़ार उन्नीस में कम हो गया, बीस में भी कम हो गया और दो हज़ार इक्कीस में इसने जंप मारी, लेकिन दो हज़ार बाईस और तेईस का शो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर मैं अदर वेबसाइट पर जाके यहाँ पर चेक किया तो ये देखिए इसका नेट प्रॉफिट देख सकते हैं दो सौ छियालीस दो हज़ार इक्कीस में था ना, उसके बाद देखिए दो हज़ार बाईस में छह सौ यहाँ पर चौंतीस, यानी कि नेट प्रॉफिट की मैं बात कर रहा हूँ छह सौ चौंतीस, जो कि डबल हो गया था लगभग। और फिर देखिए मार्च में तो देखिए दोस्तों आठ सौ पैंसठ।
यानी कि दोस्तों कंपनी का जो है ईयरली भी ग्रोथ अच्छा हो रहा है और यहाँ पर जो है इस कंपनी की सिर्फ प्रॉब्लम क्या है कि ये जो है ओवर वैल्यू हो गया। वो कैसे आप लोग सोच रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए पी रेशो देखिए कंपनी का, ये देखिए कितना है 122 और यहाँ पर इंडस्ट्री पी सिर्फ 19 है, यानी ओवर वैल्यू हो चुका है। और ये अभी करेक्शन की इसलिए जरूरत पड़ रही है इसको क्योंकि ये काफ़ी ऊपर बढ़ चुका था। और यहाँ पर देख सकते हैं, अब मुझे ऐसा लगता है कि ये आ, अगर इसके ऊपर बड़े बड़े प्रोजेक्ट नहीं आते कंपनी को लेकर कुछ एक दो महीने में, तो ये इलेक्शन तक जो है और गिरता रहेगा। और मुझे ऐसा लगता है कि ये फिर जो है वापस यहाँ पर एक तो डेढ़ सौ के आसपास ये जो है घूम सकता है बार बार डेढ़ सौ के आसपास, एक सौ साठ, एक सौ जो है पैंतालीस के आसपास, या फिर ये वापस अपनी जो है पोजीशन पे आ जाएगा जो कि इसकी पहले थी यहाँ पर एक सौ दस और एक सौ बीस के आसपास। यानी दोस्तों जो है ना सौ से लेकर एक सौ पाँच के, एक सौ पाँच और फिर एक सौ पाँच से यहाँ पर 120 के आसपास ये घूम सकता है ज़्यादातर। 120 के आसपास अगर घूमता है तो आप एवरेज का सोच सकते हैं, वो आपके आप, आप अपने रडार पे रख के आप अपने डिसीजन ले सकते हैं, मेरी कोई राय नहीं इसके ऊपर। और यहाँ पर दोस्तों जिन लोगों ने यहाँ पर 200 के आसपास लेके रखा है उनको लगभग काफ़ी दिनों तक होल्ड करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन के बाद ही कुछ रैली या फिर जंप देखने को मिल सकता है। तब तक जो है होल्ड के सिवा कुछ ऑप्शन नहीं है। मैं तो दोस्तों जो है यहाँ पर अभी आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि इस प्राइस पर आप जो है एवरेज करने का सोचे। और वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।